सो सर जैसे अभी यहाँ से लाइक लाइफ शुरुआत हुई थी, ठीक है, uh, फिर उसके बाद ऑब्वियसली लाइक काफ़ी सारे मतलब आगे चल के लाइफ सीज में आई, सीज से फिर बाद में धीरे धीरे करके लैंड में गई, टेरेस्ट्रियल लाइफ बना, फिर होमोनिड्स इवॉल्व हुए। फिर हमारे पास रिकॉर्ड ये है कि uh, मतलब हमारे पास I think record चालू हो जाता है I think Ardipithecus ramidus, उसके बाद से हमारे पास थोड़े ज़्यादा आ जाते हैं, ऑस्ट्रेलोपिथेकस एफरेंसिस, लूसी हो गया, और आगे चल के फिर नियंदरथाल मैन और आ, इनके बीच में कंपटीशन चल रहा था होमोसेपियंस के बीच में। सो, अब लाइक उसके बाद फिर इंडिया में गेम होना स्टार्ट हो गया। तो अब इंडिया में जो सबसे ओल्ड एंसेस्ट्री है लाइक आ, तो वो एंसेस्ट्री में इनका क्या प्रपोर्शंस होगा, मतलब ये सारे जो जितने भी लाइक इंडियन सब कॉन्टिनेंट के हिसाब से तो होमोसेपियंस हो गए और ये सारे, तो इनका प्रपोर्शंस लाइक आपके रिसर्च में आपको क्या लगता है कितना होगा, और आ, क्या ये प्रपोर्शंस बेसिकली डाइवर्स है दूसरे कॉन्टिनेंट्स में?
Yes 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 यस देखिए, यूरोप में निएंडरथल थे चालीस से पचास हज़ार साल पहले।
हाँ।
जब वहाँ होमोसेपियंस आए, उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुआ एंड मेटिंग भी हुई, ठीक है।
हाँ। राइट राइट
तो निएंडरथल की जो एंसेस्ट्री है वो पास ऑन हुई होमोसेपियंस में। तो आज के डेट में जितने यूरोपियंस हैं उनके अंदर निएंडरथल की एंसेस्ट्री मिलती है, ठीक।
हाँ। हम्म हम्म
बट ऐसा माना जाता था कि इंडिया में वो एंसेस्ट्री नहीं है।
हम्म
बट अभी रिसेंटली जो रिसर्च हुए हैं, पूरे के पूरे होल जीनोम एनालिसिस जो इंडियंस का किया गया, उसमें देखा गया कि यूरोप से कई गुना डाइवर्स ब्रांच निएंडरथल की वो इंडियंस में है।
हाँ। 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 ओहो।
क्योंकि जो भी माइग्रेशंस हुए होंगे यहाँ पे, या जो लोग भी होमोसेपियंस जो ऑलरेडी निएंडरथल से मिक्स हो चुके यहाँ हो के यहाँ पे आ रहे होंगे, वो सारी की सारी ब्रांच यहाँ सर्वाइव की।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ। ओके, अच्छा, वहां पे बहुत सारे लोग मर गए तो जीन भी मर गया।
एग्जैक्टली, हाँ, तो उनमें हुआ limited branch of Neanderthal ancestry वाले ह्यूमंस सर्वाइव किए, तो हमें लिमिटेड ब्रांच ही मिलते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
बट यहाँ पे हाईली डाइवर्सिफाइड ब्रांच मिलता है।
हाँ।
It Means कि अगर हम वो एंसेस्ट्री लेके यहाँ पे चालीस हज़ार साल पहले भी कोई आया होगा, तो सारे के सारे लीनिएज पैंतीस हज़ार साल जो पहले आया होगा वो वाला ब्रांच भी, तीस हज़ार साल पहले जो आया होगा वो वाला ब्रांच भी, सारे ब्रांच यहाँ पे सर्वाइव किए।
okay. हाँ। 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 ओके।
तो सारे के सारे मॉडर्न ह्यूमंस में कहीं ना कहीं निएंडरथल की एंसेस्ट्री है। आपके अंदर भी होगा दो percent, maybe maybe one percent, मेरे अंदर भी होगा point five to one percent, और डेनिसोवन की एंसेस्ट्री भी यहाँ पे है, ठीक है।
hmm हम्म हम्म हम्म
तो और हमें पता नहीं है क्योंकि हमें जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है सिर्फ दो ही होमिनिड्स की है, डेनिसोवन्स की है, निएंडरथल की है।
हम्म हम्म।
इंडिया में होमो इरेक्टस रहे होंगे, ठीक, वंस अपॉन टाइम पूरे के पूरे ऑल ओवर इंडिया में रहे होंगे, क्योंकि जो उनके बनाए हुए टूल्स हैं वो हमें हर जगह मिलते हैं।
हम्म। हाँ। राइट हाँ।
साउथ इंडिया तमिलनाडु से लेकर के यूपी तक मिलते हैं, आचोलियन टूल्स मिलते हैं हमें।
हाँ।
उनके बनाए हुए जो होते हैं ना फ्लेक्स एंड टूल्स स्टोन के, उनकी हो सकता है कि उनकी भी एंसेस्ट्री हमारे अंदर हो, बट उनका हमारे पास जेनेटिक डेटा है नहीं, तो हम बता नहीं सकते हैं कि उनकी एंसेस्ट्री कितने प्रोपोर्शन में हमारे अंदर है।
हाँ। हाँ।
हमारा dna काफ़ी बड़ा होता है, 98% हमारा dna तो कुछ काम का ही नहीं होता है, उसको बोलते हैं जंक dna बोलते हैं, सिर्फ 2% dna ही काम करता है।
हाँ। हम्म हम्म। राइट उसको भी scientist डिस्कवर करने की कोशिश कर रहे हैं कि इसके पीछे क्या हो सकता है।
हाँ, कोशिश कर रहे हैं एग्जैक्टली, क्योंकि नेचर में कुछ भी ऐसे नहीं बनता है।
कुछ भी ऐसे नहीं बनता, कुछ तो उसका यूटिलिटी रहा होगा।
यस, कुछ तो रहा होगा, बट बहुत सारे रिसर्च हो चुके हैं इस पर, क्या उनका पर्पज़ होगा, बट उनका कोई रोल नहीं है अभी।
हाँ। कोई रोल मिला नहीं अब तक।
ठीक है, मे बी इन फ्यूचर कुछ हमें रोल मिले, बट हमारा जो लाइफ science है काफ़ी एडवांस स्टेज पे है। अभी तक ये है कि 98% जो जंक dna है वो अभी उनका कोई मेजर रोल नहीं है।
जंक dna नहीं है।
यस, तो हमारे जितने भी इंडियंस हैं उनमें हाईली डाइवर्सिफाइड निएंडरथल एंसेस्ट्री है।
हाँ।
आप इंडिया में देखेंगे नॉर्थ से लेकर साउथ में इतनी डाइवर्सिटी है।
हाँ।
आप सोचिए लैंग्वेज चेंज हो जाता है, अगर आप 10 किलोमीटर के डिफरेंस जाएंगे तो आपको लैंग्वेज चेंज हो जाएंगे।
राइट राइट राइट
तो सोचिए कितना यहाँ पे जो है इतनी डाइवर्सिटी कैसे प्रोड्यूस हुई होगी, उसका भी तो एक कुछ ना कुछ एक रीज़न रहा होगा।
हाँ। रीजन होगा।
हमें जेनेटिक रीज़न तो नहीं मिलते हैं, बट उसके और भी कुछ रीजन्स रहे होंगे, इसकी वजह से इतनी डाइवर्सिटी, लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी इतनी जो हमारा यहाँ पे इस्टेब्लिश हुआ।
हाँ। हम्म।
आपसे नॉर्थ ईस्ट ऑफ इंडिया, वहाँ का पूरा लैंग्वेज ही अलग है, और लैंग्वेज में इतनी डाइवर्सिटी है नागालैंड में और मिजोरम में, वहाँ नॉर्थ ईस्ट ऑफ इंडिया में एंड सिक्किम में हाईली डाइवर्स लैंग्वेज वहाँ भी इवॉल्व हुआ।
हम्म। हम्म।
ऑस्ट्रो एशियाटिक लैंग्वेजेस जो उड़ीसा, छत्तीसगढ़ में, झारखंड में है, उनकी लैंग्वेज बिल्कुल ही अलग है।
हम्म।
द्रविडियन लैंग्वेज बिल्कुल ही अलग इंडो यूरोपियन लैंग्वेज से।
हाँ।
With in Indo European languages कितनी सारी लैंग्वेजेस हमारे पास हैं।
हम्म।
तो डाइवर्सिटी, जेनेटिक डाइवर्सिटी से लेकर के लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी, हमारा जो है कल्चरल डाइवर्सिटी, हमारा जो है लिविंग स्टाइल की डाइवर्सिटी है, तो डाइवर्सिटी में तो इंडिया नंबर वन पे है पूरे वर्ल्ड में।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म राइट राइट राइट।